रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। उम्मीद है कि आप सभी ठीक ठाक होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही है। इन्हीं उम्मीदों के साथ आज का सेशन शुरू करते हैं। साथियों ये बैच यूट्यूब पर आप टोटल फ्री देख सकते हैं और जो बच्चे पेड करके कोर्स लेते हैं हमारे यहाँ सब्सक्रिप्शन वाला, उसमें जो पढ़ाएंगे वो सब कुछ इसमें पढ़ाएंगे, बशर्ते ये सिर्फ लाइव चलेगी, ओनली लाइव। लाइव के बाद इसका कोई रिकॉर्डिंग वीडियो नहीं मिलेगा। कल आपने ये सब चीज पढ़ा था, सबको पता है। आज क्या पढ़ेंगे पता है? लास्ट में जो कल छूट गया था, सभी एक बार अटेंडेंस दे दें अपनी फटाफट कमेंट करके कि आप आ गए हैं। जिनको सीखना है ये क्लास सिर्फ उनके लिए है, फालतू यहाँ भीड़ बटोरने वालों के लिए नहीं है। जिनको सीखना है सिर्फ उनके लिए है ये। भिन्न का भाग ये पढ़ना था, कल ये छूट गया था, है ना? तैयार हो सभी? यस, बहुत अच्छा। आइए आइए, आपका ही इंतजार था। चलो भैया, तो ये बताओ, अच्छा एक छोटा सा अगर दूसरा मैं सवाल पूछ लूं, आपकी इजाजत हो तो, कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या जानते हो क्या होती है? बताइए। टॉपिक पे हम चल ही रहे हैं फिलहाल। अगर आपको ganit में कुछ भी नहीं आता है, आप ये समझ लो कि अगर आपको मैथ में एकदम कुछ नहीं आता, शून्य बटा सन्नाटा है ये, अगर आपको सिर्फ यही आता है तब भी हम आपको ganit सिखाएंगे यहां से, बिल्कुल शून्य से, कोई हार मानने की बात नहीं है। PVR Study सपोर्ट जी, आप पहले ये बताओ कितना दिन आप अनुपस्थित रहे? मिस्टर रोहित विश्वकर्मा, आप कमेंट मॉडरेटर वाला काम कर नहीं रहे, पिछले काफी दिन से काफी अच्छी लापरवाही कर रहे हैं। खुशी कुमारी, सुजल प्रजापति, अंजलि राव, आंचल सोनकर, बहुत से बच्चे जुड़े हैं, उनका नाम बोलेंगे बाद में, पहले थोड़ा पढ़ाई हो जाए। मैंने जो सवाल पूछा था उसका सही जवाब होगा, सबसे छोटी जो अभाज्य संख्या होती है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या वो दो है। क्या है? दो। भिन्न का भाग, इसकी अच्छी जानकारी के लिए इनके पीछे के पार्ट जरूर देखें। सबसे पहले पहला भिन्न लिखेंगे जो फर्स्ट फ्रैक्शन है, ऐसे ही बिल्कुल बिना किसी चेंज के, इज्जत के साथ। भाग का चिन्ह हटाएंगे, गुणा का लगाएंगे और ये भिन्न पलट देंगे। जो ऊपर नंबर है वो नीचे आ जाएगा और जो नीचे नंबर था वो ऊपर चला जाएगा।
यानी खोपड़ी नीचे पैर ऊपर कर देंगे बस। अब इनको सरल करेंगे। देखिए कोई ऐसा संख्या बताओ जिससे ये डिवाइड हो जाए। जैसे देखिए उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस दूना अड़तीस, मतलब एक अंश लेंगे एक हर, ठीक है, एक अंश एक हर से डिवाइड हो जाएगा, चाहे ये सीधा सीधा हो जाए तब भी ठीक है, ऐसे हो जाए तब भी ठीक है। सीधा सीधा भी होता दो से ये उन्नीस आता, ये इक्कीस आता, लेकिन वो फिर डिवाइड होता, इसलिए मैंने ऐसे कर दिया। इक्कीस एकम इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस। अब देखो इधर दो बटा दो बच रहा है, इधर वन अपान वन, ये दो बटा दो भी डिवाइड हो जाएगा, कुल मिला के सब वन बचेगा और फाइनल में इसको हम लिख सकते हैं वन अपान वन, यानी अंततः हम इसे सिर्फ एक बोल सकते हैं। इसमें कोई परेशानी ना किसी को। अच्छा समझ में आ रहा है? थोड़ा मुझे रुक रुक के बोलना चाहिए ना, क्या कहना आप लोग का, लगातार बोलता हूं ना बिना रुके। चलो लिख लो। अगला क्वेश्चन, सबसे पहले दी गई जो फर्स्ट फ्रैक्शन है उसको पूरी इज्जत के साथ लिख लेंगे, फिर गुणा का चिन्ह लगा देंगे, भाग वाला हटा देंगे और ये भिन्न पलट जाएगी, तो 120 ऊपर चला जाएगा, 108 नीचे चला आएगा। हम्म ठीक, इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब इनको सरल कर देंगे। देखिए हम ऐसे ऐसे सरल करेंगे तो ज़्यादा आसानी से हो जाता है, नीचे ऊपर भी इनको सरल कर सकते हो अगर चाहो तो। चलो वैसे पहले कर देता हूँ, देखो नहीं ऐसे काय करूँ मैं, तीस से इसको करो, तीस एक कम तीस, तीस चौका एक सौ बीस। डिवाइड होने वाली नंबर में एक हर हो एक अंश हो बस, कभी भी हर से हर या अंश से अंश डिवाइड नहीं होगा अगर बीच में गुणा का चिन्ह लगा है। ठीक है, अगर बीच में गुणा का चिन्ह है तो कभी भी हर से हर या अंश से अंश नहीं कटेगा, एक अंश एक हर होना चाहिए। ठीक, सत्ताईस एकम सत्ताईस, सत्ताईस चौका सत्ताईस चौका एक सौ आठ होता है ना, होता है। देखो ये फोर एक अंश में एक हर में ये डिवाइड हो जाएगा, सब डिवाइड हो जाएगा, फाइनल में वन आएगा। आप एक बटा एक भी बोल सकते हो।
हर्षित मिश्रा समझ में आ रहा है? महबूबी बेगम, अक्षय, अन्नू सिंह, नीलू पांडे। चलें आगे, बढ़िया, छाप लो भैया फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। ले लिया? अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो कहते हैं ना, करत करत अभ्यास से जन्मत होत सुजान। पता है मेरी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि अगर मैं फाइल बना लेता हूं इसका स्लाइड तो वो पीडीएफ में सेव होती थी, बाद में मिटता नहीं था जो कुछ लिख दिए। अब एक मेरे को अच्छा आइडिया सूझा है, इस पैनल में सारी खूबियां हैं, इतना पैसा लगा है, इसमें कच्ची फाइल भी सेव हो जाती है, जैसे उसमें वर्ड फाइल में होता है डॉक्यूमेंट फाइल, फिर उसको मिटाओ तोड़ो मरोड़ो कुछ भी करो। कल मुझे ये आइडिया समझ में आया डेढ़ साल बाद, और अब ये कली वाली फाइल है जो मैंने कल बनाया था, आज देखो चल रहा है अच्छा से। तो अभ्यास जरूरी होता है किसी भी क्षेत्र में हो। <coughs> सबसे पहला भिन्न लिख लेंगे पूरी इज्जत के साथ, इसको उतनी इज्जत के साथ उतारेंगे जितनी इज्जत दुल्हे को, भैया दुल्हे को पहली बार ससुराल में मिलती है, समझ गए? चलो तो पूरी इज्जत के साथ मैंने इसको लिख लिया। अब गुणा का चिन्ह लगा देंगे भाग की जगह पे, इसको पलट देंगे, साठ ऊपर इकहत्तर नीचे। ये भिन्न ऑलरेडी मैंने आसान बना के लिखा था, इसलिए एक कट पिट जा रहा वन आ जा रहा है, समझ रहे हो ना? बाकी हर जगह ऐसा नहीं होता है, लेकिन हम आपको अभी सिखा रहे हैं, शुरुआत है तो इसलिए थोड़ा आसान बनाया गया है। PVR study सपोर्ट, मेरी आवाज़ सुन रहे हो आप? नहीं सुनते नहीं मुझे लगता, आप सिर्फ देखते हो बस आवाज़ बंद करके ना। आप ईमेल पे कांटेक्ट करिएगा कि आप गायब काहे को थे इतना दिन तक। ये साठ से डिवाइड हो जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस, और ये इकहत्तर दूना और इकहत्तर एक कम, सही है। अब दो से दो भी डिवाइड हो जाएगा, फाइनल में वन अपान वन आएगा, इसे आप वन लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? वन।
आगे बढ़े, चलो भाई, और किसी को कोई दिक्कत? भाई इन सपोर्ट वालों को भी हमें खबर लगानी पड़ती है ना, नहीं ये लोग गायब हो जाते हैं तो काम कहाँ चलेगा यार। सब में वैसे आ जा रहा है क्या? आओ चलो इसमें सबसे पहले वो फ्रैक्शन लिख लेंगे, बहत्तर ऐसे गुणा का चिन्ह लगा के इसको हल करो, कितना आएगा? <coughs> कितना आएगा जरा हल करके बताओ, मुझे भी काम करवाते हैं, कमेंट करवा रहे हैं मुझसे। अंकित कुमार जी राम राम, ठीक ठाक है ना, बढ़िया है। चलो ये पलट जाएगा, भिन्न गुणा लगेगा, इसे हल करो कितना आएगा, हो जाएगा। चलो अब ये थर्टी टू से क्या होगा, डिवाइड होगा, कितनी बार जाएगा? देखो छह बार जाएगा क्या, छह दूना बारह, छह बार जाएगा। थर्टी टू वन जा, थर्टी टू सिक्स जा, क्योंकि बत्तीस छक्का, छह दूना बारह, हाफिल एक, छह अठारह उन्नीस, ठीक है, ओके। अब ये सेवेंटी टू से डिवाइड होगा, कितनी बार जाएगा जरा देखो, चार दूना आठ, चार सते अट्ठाईस, चार, चार बार जाएगा। यानी फाइनल में आपको जो मिल रहा है चार बटे छः, दो बटा तीन आएगा फाइनल, लिख लो। <coughs> कोई परेशानी ना किसी को, लिख लीजिए फटाफट। अर्चना यादव समझ में आ रहा है? देखो कोई देर नहीं करेगा, मैं बार बार बोलता हूं, ये क्लास का रिकॉर्डिंग वीडियो नहीं मिलेगा बाद में, और सारा वीडियो नहीं मिलेगा। डेली क्लास के लिए PVR Study को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करें, बाकी व्हाट्सएप चैनल पे फॉलो कर लें, ठीक है। व्हाट्सएप पर भी चैनल है, मैसेज करना, लिंक मिल जाएगा। और एक चीज और, अगर आप मेरी बात नहीं सुनेंगे, ऐसे अनदेखा कर देंगे तो रोज बोलता है, कोई मतलब नहीं। तो आपको क्लास मिले या ना मिले हमसे कोई मतलब नहीं, ठीक है। यूट्यूब पर हम फ्री पढ़ा रहे हैं, तो आपको मेरे दिए गए जो सुझाव हैं उनको पालन करना होगा। टेलीग्राम पे हम रोज लिंक भेजते हैं, मान लो किसी दिन क्लास आधा घंटा लेट हो गई तो हम बता देते हैं आज लेट है। अगर नहीं ज्वाइन किए रहोगे तुम्हें पता ही नहीं चलेगा, परेशान रहोगे, खोजते रहोगे, ठीक है। हो सकता है किसी दिन क्लास का टाइम बदल दिया तो टेलीग्राम पे रहोगे तो मिलेगा, पीडीएफ वगैरह भी टेलीग्राम पे मिलता है, तो इसलिए टेलीग्राम पे ज्वाइन करना होता है।
इसमें देखिए एक से अधिक भिन्न है, तीन भिन्न है, कैसे करेंगे? हम्म <coughs> चले आगे, बढ़िया, चलो भाई ठीक है, गुड। आइए सबसे पहले जो फर्स्ट फ्रैक्शन है उसे लिख लेंगे पूरी ईमानदारी के साथ, सोलह बटा सत्रह, फिर गुणा का चिन्ह लगाएंगे, फिर इक्यावन बटा अड़तालीस, यानी भाग का चिन्ह हटा के इस भिन्न को पलट देते हैं, ठीक है। अब ये काम हम इधर भी कर सकते हैं, बट अभी हम पहले बार में इसको नहीं करेंगे। क्यों, क्या कहना आपका? हम इसको भी कर देंगे, गुणा लगाएंगे, इसको पांच बटा दो कर देंगे। अब इनको डिवाइड कर लीजिए, सोलह तिया अड़तालीस, सत्रह तिया इक्यावन, ये एक बटा एक बचेगा, इधर ये खत्म हो जाएगा, कोई मतलब नहीं। ये तीन बटा तीन और ये पाँच बटा दो, ये भी आपस में डिवाइड हो जाएंगे। फाइनल में आपका पाँच बटा दो उत्तर आएगा। लिख लो भैया, लिख लो, छाप लो, कोई दिक्कत ना किसी को नहीं, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, इसे प्यार से देखो और समझो। अब मुझे बताओ कितना आएगा। चलो इसको आप लोग हल करके मुझे बताओगे कितना आएगा, जल्दी करो फटाफट। चलो भाई कितना आएगा, बहुत जल्दी हल करें और सभी आंसर देंगे। जिनको लग रहा है कि वो नहीं कर पाएंगे वो कमेंट में नो लिख के कमेंट करेंगे, एन ओ नो। और इसके सारे भाग देखना बहुत जरूरी है। अगर आप सारे पार्ट नहीं देख रहे हैं तो आप बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। रूबी यादव समझ में आ रहा है? अनु सिंह raj, खुशी कुमारी, ए के संदीप, प्रिया शुक्ला, सुजल प्रजापति, सोना, नीरज कुमार। चलो बहुत अच्छा, कितने लोग बता लिए आंसर? सबसे पहला कोई आंसर दिया है Pankaj Vishwakarma, very good. Shweta Singh, Disha, चलो भाई बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। चलो ठीक है, बहुत अच्छा। मैंने एक सवाल पूछा है सिंपल सा, इसका आंसर आपको देना है, ये होमवर्क टाइप का नहीं है, तुरंत करना है इसको। गीता वर्मा ये बताओ मुझे, अंजलि राव, कि मैंने इतना सिखाया, आप लास्ट में कह रहे हैं कि हमें नहीं आ रहा, क्यों? हम्म, ये तो धोखा है ना, बेईमानी है ना ये। अच्छा कर लो धोखा भैया। देखो इधर, सबसे पहले इसको लिखेंगे जो फर्स्ट फ्रैक्शन है, अड़तीस बटा तिरसठ, गुणा का चिन्ह लगाएंगे, ये पलट जाएगा, ठीक है। देखिए ये एक दूसरे के मतलब टेबल में आते हैं, थर्टी एट वन जा थर्टी एट, और चूंकि मैंने बनाया इसलिए मुझे पता है, ठीक है। पाँच अठे चालीस, पाँच तीन पंद्रह, चार उन्नीस, पांच बार जाएगा। अड़तीस पंचे एक सौ नब्बे होता है, ठीक है, इसीलिए कहते हैं पहाड़ा वहाड़ा याद कर लो, कैलकुलेशन करो खूब सारा। तिरसठ एकम तिरसठ, और तिरसठ तियैया होता है बबुआ भैया, तिरसठ तियैया एक सौ नवासी, यानी फाइनल में वन अपान वन, इसका कोई मतलब नहीं है, तीन बटा पांच बचेगा। इसमें कोनो आंसर दिया था क्या? सामने से मैं हट जाता हूं जिससे आपको पूरा बोर्ड दिखाई पड़े। दिख रहा है पूरा? बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को। सभी साथी जोरदार क्लास को लाइक शेयर करें बहुत जल्दी। लाइक करना आपकी जिम्मेदारी है डेली। अगर आप नए जुड़े हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लें, जुड़ जाएं साढ़े पांच लाख से अधिक छात्रों के परिवार में और सीखें ganit बिल्कुल जीरो से। एक नजर मैं आपको दिखाऊं कल क्या पढ़ाया था। देखो पहली नजर देखो, पहली नजर में मुझे ना देखो, क्लास देखो। कल ये पढ़ाया गया था, ये ये कल पढ़ाया गया था, कल ये पढ़ाया था, हल करवाया था सब कल। ये तो मैं बिना हल दिखा रहा हूं क्वेश्चन, बस आधा मिनट दिखाऊंगा कल क्या पढ़ाया था, वही दिखा रहा हूं। कल यही पढ़ाया गया था, यही पढ़ाया गया था कल, सब पढ़ाया था कल। भिन्न का घटाना पढ़ाया था और भिन्न का गुणा पढ़ाया था। कितने लोग आए थे कल ईमानदारी से हाँ बताओ? यस। देखो ये भागम भाग कुछ नहीं होता है कि भैया रील नहीं है कि आ गए यूट्यूब पे मिल गए धोखे से और हम ऐसे खिसका खिसका के बस देख लिए ganit सीख गए, ऐसा नहीं। रील नहीं है, टाइम देना पड़ेगा। एक झोपड़ी बनाने में एक दिन लगता है, एक महल बनाने में एक जिंदगी लग जाती है। तो तुम्हें क्या लगता है कि अगर ganit अच्छे से सीखना है तो हम बीस सेकंड में सीख जाएंगे? बीस दिन लगेंगे, बीस दिन। ये सब कल पढ़ाया था।
तो आज आपको पढ़ना है भिन्न के प्रकार। क्या पढ़ने हैं? भिन्न के प्रकार, टाइप ऑफ फ्रैक्शन। इसको मैं सेव कर देता हूं। <clears throat> ये पीडीएफ तैयार हो जाएगा, इसको अब मैं हटाऊंगा, ठीक है। अब पढ़ेंगे भिन्न के प्रकार। भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग खत्म हो गया। एक छोटा सा मैं सवाल करूं, जिनको लग रहा है कि मुझे मैथ आती है तो वो मुझे बताएं कि एक आयत है रेक्टेंगल, उसका पहला एक एंगल नब्बे अंश दिया है, तो मुझे ये बताओ बाकी तीसरा कोण कितने अंश का होगा? बहुत छोटा सा सवाल है जनाब, कक्षा पांच का। एक आयत है जिसका एक कोण नब्बे है, तो उसका तीसरा कोण कितने अंश का होगा? मैं इसमें कुछ फोटो इंपोर्ट करूंगा, तब तक आप जो है उसका आंसर बताओ। बताइए, मैं कुछ यहाँ इमेज इंपोर्ट करूंगा, तब तक आप बताइए। <coughs> कुछ ओरल क्वेश्चन मैं पूछूंगा, दो मिनट, तब तक मैं फोटो लगा लूं इसमें, फिर मैं इसको पढ़ाऊंगा, ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छा। उसका जो दूसरा कोण है वो नब्बे अंश का होगा। दूसरा, तीसरा, चौथा सब नब्बे नब्बे के होंगे, क्योंकि कोई भी जो आयत होता है उसके प्रत्येक कोण नब्बे नब्बे के होते हैं, ठीक है। ओके, वेरी गुड। ओहो भाई, आधा मिनट देना यार, ये सब डिस्टर्ब हो जा रहा है इस चक्कर में। पहले तो इसको लगाना नहीं था, रुको एक मिनट, एक दूसरा सवाल बताओ तब तक। मेरा बात तो सुन रहे हो ना? दूसरा सवाल बताओ। ये बताइए कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होती है? सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या। सौरभ गलत है आपका, बहुत अच्छा। सबसे छोटी जो प्राकृतिक संख्या है वन है, वन। एक दूसरा सवाल बताइए, एक दूसरा सवाल ये बताइए कि क्या सभी परिमेय संख्याएं, क्या सभी परिमेय संख्याएं अभाज्य होती हैं, हाँ या नहीं? क्या सभी परिमेय संख्याएं अभाज्य होती हैं?
जब तक आप लोग बताओ तब तक मैं ये फोटो लगा लेता हूँ, फिर मैं इसको पढ़ाता हूँ हिंदी में। इंग्लिश में देखने में अच्छा लगता है, समझ में भले ना आए लेकिन अच्छा लगता है। हाँ या नहीं जवाब दीजिए। अच्छा बढ़िया है, ठीक है। ये बताइए कि संख्या 12 का सबसे बड़ा गुणज क्या होगा? मल्टीपल। संख्या 12 का सबसे बड़ा गुणज क्या होगा? जो मैंने अभी सवाल पूछा था कि सभी परिमेय संख्याएं अभाज्य होती हैं, गलत है, क्योंकि परिमेय संख्याएं जो होती हैं वो भाज्य अभाज्य कुछ भी हो सकती हैं। सही बोल रहा हूं ना, मेरा दिमाग इधर है, नहीं तो कहो कि यहाँ उल्टा बोल दिया। इसको भी सीरियल से ही लगाना है। 12 का सबसे बड़ा जो गुणज है वो क्या होगा? अनंत होगा। किसी भी संख्या का लार्जेस्ट मल्टीपल जो है वो नहीं बताया जा सकता है। किसी भी संख्या का जो गुणज है वो अनंत मतलब हो सकता है, बड़े से बड़ा, डिफाइन नहीं किया जा सकता, छोटे से छोटा तो होता है। अच्छा ठीक है, संख्या 12 का सबसे छोटा गुणज क्या होगा बताइए? ये सब पढ़ाया जा चुका है। देखिए ये मैं लगा रहा था और मेरा लग भी गया है फिलहाल, और <coughs> कुछ लोग निपट लिए, कुछ लोग भाग लिए। अच्छी बात है, कोनो बात नहीं है, जायदा जेका पढ़े का पढ़बे करे, जेकरे गरज हुए, है ना। ये क्लास सिर्फ लाइव देख सकते हैं, इसका सारा रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, इसका सारा रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, कभी भी नहीं मिलेगा। आइए अब बात करते हैं type of fraction with example, भिन्न के प्रकार। क्या पढ़ेंगे? भिन्न के प्रकार। लिखा गया है अंग्रेजी में, हम बताएंगे हिंदी में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मीरा गुप्ता समझ में आ रहा कुछ थोड़ा बहुत?
खुशी कह रही हमें सब आता है, क्वेश्चन नहीं बता पाती है, कोठी आता सब है, यही तो दिक्कत है। हम्म? अच्छा को ब्लॉक करो, बहुत बात कर रहा है ये। श्वेता पटेल आप भी जाओ इनके साथ, भागो चलो। भिन्न मेन मेन जो होते हैं, देखिए टाइप में टाइप निकलते हैं, बहुत होते हैं, मेन मेन जो होते हैं वो यही होते हैं जो आपको दिख रहे हैं छह सात प्रकार के, ठीक है। मुख्यतः ये होते हैं, यही इतना होते हैं, मान लो छह प्रकार के, ठीक है। भिन्न क्या होते हैं वो मैं आपको बता चुका हूं, इनको हिंदी में बता देता हूं। पहला जो होता है इसको बोलते हैं इकाई भिन्न। क्या बोलते हैं? अरे रुक जा रे दादा, इकाई भिन्न। प्रॉपर को बोलते हैं उचित भिन्न, उचित या सम भिन्न, ठीक है। अनुचित भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इसे विषम भिन्न भी बोलते हैं, है ना। देखो सम विषम भिन्न अलग होती है, समान असमान भिन्न अलग होती है। मिक्स्ड फ्रैक्शन यानी मिश्रित भिन्न, मिश्रित भिन्न। लाइक फ्रैक्शन मतलब समान भिन्न, अनलाइक फ्रैक्शन मतलब असमान भिन्न। इक्विवेलेंट मतलब समतुल्य भिन्न। जिनको ganit सीखना है सिर्फ वही यहाँ दिमाग पकाएंगे, बाकी नहीं रुकने वाले हैं, क्योंकि मजा नहीं आएगी बहुत ज्यादा। अब <coughs> मोनिका वर्मा कल से चलेगा, एप्लीकेशन वाली कुछ बैच नहीं चल रही, कल से चलेगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलो भाई। यूनिट फ्रैक्शन क्या होता है, जिसे बोलते हैं इकाई भिन्न। साथ ही मेरे इकाई भिन्न क्या होती है पता है आपको? इकाई भिन्न ऐसी भिन्न होती है जिनका अंश वन होता है, जिनका अंश वन होता है, बाकी हर में कुछ भी हो सकता है, यानी वन अपान यक्स के रूप में होता है, वन अपान यक्स के रूप में, जहां यक्स कोई भी नंबर हो सकता है, नेचुरल नंबर, ठीक है। जहां यक्स क्या होता है, कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है।
X belongs to natural number, इसे बोलते हैं बिलोंग्स टू, हिंदी में बोलते हैं सदस्य है, यानी यक्स जो है नेचुरल नंबर का सदस्य है प्राकृतिक संख्या की, और प्राकृतिक संख्या वन से शुरू होती है, ठीक है, जीरो नहीं हो सकती। यहाँ पे ये भी लिख सकते हो तुम, जहाँ x does not equal zero. For example, उदाहरण के तौर पर जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया एक बटा तीन, एक बटा पांच, एक बटा नौ, एक बटा इक्कीस, मतलब कुछ भी, लेकिन अंश वन रहना चाहिए बस। <coughs> थोड़ा बहुत बात कर लेने दिया करिए कभी कभी। प्रॉपर फ्रैक्शन कितने लोगों को पता है? हिंदी में बता रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं, अंग्रेजी लिखने में गरियाओ मत भैया, कुछ वर्ड इसमें इंग्लिश के जरूरी हैं आना। हम्म, चलो देखो, प्रॉपर फ्रैक्शन इसे उचित या क्या बोलते हैं, उचित या समभिन्न, इसी को समभिन्न बोलते हैं ना। हम्म, ऐसी भिन्न जिसका अंश छोटा हो, यानी नुमरेटर, नुमरेटर का हो छोटा हो और डेनोमिनेटर बड़ा हो, ठीक है। नुमरेटर को क्या बोलते हैं? देखो मुफ्त में इंग्लिश के स्पेलिंग लिखी है, इंग्लिश वाले में ही फायदा होता है, नहीं तो इंग्लिश का स्पेलिंग लड़बड़ाई जात हमारे उबे नहीं करत। हम्म, ऐसे रहता सही रहता है इंग्लिश वाले में। देखिए यहाँ पे कुछ चीजें लिखा है, अगर मैं पढ़ूं तो थोड़ा आपके लिए उचित नहीं लगेगा, इसलिए पढ़ नहीं रहा हूं, सीधा सीधा समझ लो बस। जैसे तीन बटा सात, नौ बटा ग्यारह, इक्कीस बटा तेईस, यानी ऊपर की गिनती हमेशा छोटी रहेगी, नीचे की गिनती बड़ी रहेगी, उसे उचित या समभिन्न बोलते हैं, बस यही पहचान है। मतलब, मतलब का तो का सब मतलब तो बताए दें, मतलब अंश इज लेस देन हर, यानी अंश छोटका रहेगा हर बड़ा रहेगा, बस खत्म। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है, ये कौन सी बीमारी का नाम है? अनुचित या विषम भिन्न। ये क्या होता है? बिल्कुल जस्ट उसका उल्टा होता है। जस्ट उसका उल्टा होने का ये मतलब है, क्या मतलब है पता है तो का? अंश बड़ा नहीं छोटा होगा, हाँ बड़ा होगा, हर छोटा होगा, बस ऐसे ही। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर अगर मैंने लिख दिया सात, अंश बड़ा रहेगा ये बारह, दस, तेईस, उन्नीस, ऐसे। जिनको ganit नहीं आती उन्हीं के लिए क्लास है, मैं बार बार बोलता हूँ, हजार बार बोलता हूँ। तो अगर आप भी उसी बीमारी के मारे हैं तो बहुत अच्छी जगह जुड़े हैं, लेकिन इस क्लास का रिकॉर्डेड लाइव बा, मतलब बाद में वीडियो नहीं मिलेगा, ये बात याद रखें। अगर आप live class में नहीं आएंगे तो रिकॉर्डेड वीडियो यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। सभी जान रहे हो कि नहीं इस बात को? जान रहे हो तो एक बार कमेंट में हाँ लिखेंगे सभी, यस। मेरी ये बात अगर आपको पता थी तो कमेंट में एक बार यस लिखेंगे। अच्छा लगता है कि आप लोग मेरा सुन रहे हो, कम से कम मुझे ये सुन के थोड़ा अच्छी फीलिंग आती है कि हाँ जो मैं बोल रहा हूँ सुन तो रहे हो कम से कम। चलिए थोड़ा देर रुक जाते हैं तो थोड़ा सांस ले लेते हैं लोग। लाइक फ्रैक्शन क्या होता है सबको पता है ना, तो डेली लाइव आया करो, बस यही कहना चाहते थे। तो लाइक फ्रैक्शन ये क्या होता है, क्या होता है ये? Like fraction are fraction that have the same denominator and different numerator, जिसे बोलते हैं भाईवा का बोलते हैं इसे, ये रुकना, समान भिन्न का बोलते हैं, समान या सजातीय भिन्न, समान या सजातीय भिन्न, मतलब अपनी जाति बिरादरी के लोग हैं ये आपस में। देखो कैसे, <clears throat> जैसे तीन बटा नौ, छह बटा नौ, इक्कीस बटा नौ, तैंतीस बटा नौ, अट्ठानबे बटा नौ, उन्नीस बटा नौ, का समझा? देखो ये में एक चीज है, सभी के जो हर हैं वो बराबर हैं, सभी के हर बराबर हैं, बस यही क्या होते हैं, सजातीय भिन्न होते हैं। इन्हें आसानी से आपस में जोड़ा घटाया जा सकता है। अगला है अनलाइक फ्रैक्शन। अनलाइक फ्रैक्शन देखो, प्रिंसी समझ में आ रहा है, शिल्पी चौहान, नेहा यादव, पार्वती मांझी। ये वीडियो भी लाइव के बाद नहीं मिलेगा आज, इसको मैं तुरंत डिलीट करवाऊंगा आज, पहले पढ़ाने तो दो।
असमान भिन्न या विजातीय भिन्न। विजातीय भिन्न ये क्या होता है? मैं पूरा टाइम देता हूं क्लास में, नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, इसका पीडीएफ भी तो देता हूं ना। आज मैं सारा पीडीएफ भेज दूंगा पिछले पंद्रह दिन का। टेलीग्राम पे जो ये पढ़ाया जा रहा है सब पीडीएफ में मिल जाएगा, जो यहाँ लिखा है ये पूरा। लिखना नहीं तुम्हें, कुछ नहीं करना है, राजा बाबू जैसे बैठना है बस। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, unlike fraction have different denominator, the denominator of fraction have various value in the case, as a result unlike fraction are defined as fraction with the same numerator but different denominator. क्या समझा? मतलब ये कहने का है कि इनके जो न्यूमरेटर हैं वो सेम हो सकते हैं। ए भाई रुक गा करे दादा, हम्म रुक गा राम का भैया। हम्म, देखो जैसे तीन बटा आठ, छः बटा आठ, मतलब इनका कहने का ये है कि आपका जो अंश है वो सेम हो सकता है बट हर सेम नहीं होगा ऐसे, ठीक है। कुछ भी जो भी आप जान लो अनलाइक फ्रैक्शन में, ठीक है। ये अलग अलग भी हो सकते हैं, मतलब कुछ भी हो सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट, उनका कोई मैचिंग ना हो, ठीक है। अंश कहीं कहीं अगर सेम हो भी गया तो ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और ये अलग अलग भी हो सकता है, ऐसे कुछ भी हो सकता है। अनलाइक मतलब असमान भिन्न। मैं मुंह से तो हिंदी बोल रहा हूं ना मिस्टर, क्या नाम है आपका? अनुज कुमार। समझा तो हिंदी में रहा हूं ना, थोड़ा बहुत अंग्रेजी जानना जरूरी है, ये हमारे देश का दुर्भाग्य है, इसलिए बताएं काहे लिए। चाइना देखो अपने यहाँ की भाषा में सब कुछ करता है, वहाँ के न्यूज समाचार, कोई सरकारी कामकाज सब चाइना भाषा में होते हैं, जिसे दूसरा देश आसानी से कोई नहीं पढ़ सकता है। हा? हमारा एकमात्र ऐसा देश है जहां पर दूसरे देश की हर चीज लागू है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ के लोग पढ़ाई लिखाई स्वास्थ्य व्यवस्था से ज्यादा जाति धर्म की राजनीति करते हैं।
हमारे देश के राष्ट्रपति से लेकर प्रधानमंत्री तक देश की कोई भी महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन होता है तो अमेरिकी ट्विटर पे जाके ट्वीट करते हैं, अपने देश का कुछ नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ के लोग, हमारे यहाँ की सोच है कि सबको सरकारी नौकरी चाहिए, भले चपरासी क्यों ना हो। और सरकारी नौकरी इसलिए चाहिए क्योंकि ऊपर की कमाई है, रुतबा है और नाम है। शादी विवाह अच्छी जगह हो जाती है, दहेज लेने वालों को दहेज मिलता है, देने वालों को देने में अच्छा लगता है ना। बहुत सारी बातें करेंगे तो लंबी हो जाएंगी, लेकिन आ जाती है बीच में तो करना पड़ता है, ठीक है। बाकी कोई भी देश देखो, जापान देखो, वहाँ की जापानी लैंग्वेज है, रूस की रूसियन लैंग्वेज है। इंग्लिश आनी चाहिए, लेकिन बाय डिफॉल्ट हर जगह इंग्लिश नहीं थोपनी चाहिए, लेकिन फिर भी अपने यहाँ ऐसा ही है, समझ रहे हो कि नहीं? और और क्या, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जाने रहो बस, ये ना रहे कि आपको नहीं पता है। हम्म इक्वालियंट फ्रैक्शन, जिन्हें बोलते हैं समतुल्य भिन्न, समतुल्य भिन्न। ये भिन्न आपस में कुछ नहीं होती है, ये किसी दूसरे पर डिपेंड होती है, ठीक है, अपने में खुद में कुछ नहीं होती है। जैसे देखिए, अगर हम कहें कोई समतुल्य भिन्न लिखो तो आप ऐसे कुछ नहीं बता सकते हो, किसी भिन्न की समतुल्य भिन्न हो सकती है, ठीक है। जैसे कंपेयर करना, मान लीजिए हमने कहा क्या, इसकी तुलना करो, इस फोन की तुलना करो, क्या तुलना करोगे? कोनो दूसरा तो होना चाहिए ना साथ में। अब मान लीजिए मैंने ये फोन बगल में लगा दिया, तो इसकी तुलना करो, इसके इसके प्राइस में काफी अंतर है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। इसमें जो सिक्योरिटी फीचर है इसमें बिल्कुल नहीं है, मतलब आप कंपेयर कर सकते हो। अब ये थोड़ा नया है, ये थोड़ा पुराना है, बहुत सारी चीजें हैं, है ना। इसका कलर थोड़ा इधर से देखो ब्लू कलर दिख रहा है, इसका एकदम ब्लैक दिख रहा है। तो मेरा कहने का ये मतलब है, इसके लिए एक और उपलब्ध मतलब उपलब्ध होना चाहिए, तब आप बता सकते हो। जैसे मान लो कि मैंने लिखा तीन बटा सात, इसका समतुल्य भिन्न बताओ, तो समतुल्य भिन्न के लिए इसको हम चार से गुणा कर सकते हैं ऊपर नीचे, तो चार तिहाई बारह, चार फतेह अट्ठाईस, यानी इसका तीन बटा सात का समतुल्य भिन्न यानी equivalent fraction twelve upon twenty eight. समझ में आया? वन अपान थ्री का समतुल्य भिन्न बताओ, इसे पांच से गुणा कर दो ऊपर नीचे, तो पांच एकम पांच, पांच तिहाई पंद्रह, यानी एक बटा तीन का समतुल्य भिन्न पांच बटा पंद्रह। समझ में आया? कोई दिक्कत ना किसी को?
अगला है मिक्स्ड मिक्स्ड फ्रैक्शन। भैया मिक्सचर वाला है, जैसे आपने देखा होगा दुकानों पे लिखा रहता है यहाँ पर शुद्ध देसी घी की मिठाइयाँ मिलती हैं, देखे होगे नहीं? मतलब इतना शुद्ध रहती है वहां लिखने की जरूरत पड़ती है। आजकल हवा में भी मिलावट है, पानी, दूध, तेल, सब्जी, नमक जो भी तुम खा रहे हो सब में मिलावट है, सब मिक्स्ड है, ठीक है। इंसान भी मिक्स्ड हो चुके हैं, रियल नहीं है। देखो कैसे हम तुम सब, अरे मतलब हम नहीं है, चलो देखो इधर, इसे बोलते हैं मिश्रित भिन्न। क्या बोलते हैं? अब मिश्रित भिन्न। एक लाइन में समझ लो, ज्यादा बात ना करते हुए, वैसे सीधा सीधा। मिश्रित भिन्न का होती है पता आपको? मिश्रित भिन्न ऐसी भिन्न होती है जिसमें पूर्ण और अपूर्ण संख्या का मिक्सचर होता है। जैसे ये, ठीक है, ये क्या है, चाहे इनको एफ ए लिखो चाहे इनको एफ ए लिखो, दोनों का मतलब एक ही होता है। साथ ही मेरे ये होती है एक पूर्ण संख्या। क्या होती है ये? पूर्ण संख्या होती है, और ये एक अपूर्ण संख्या होती है, और दोनों साथ में मिला के जोड़ के लिखी जाती हैं, इसलिए इनको मिक्स्ड फ्रैक्शन बोलते हैं। जहां तक मुझे पता है यही होता है, ठीक है। गुड्डी यादव मेरी बात समझ में आ रही है? Thakur Rishi Chauhan, Islamic history official, Roli Awasthi, Sangeeta Yadav, Golu free fire boy, तुम्हारा नाम लास्ट बार बोला हूं बच्चा। सभी समझ गए ना पक्का? तो अब अगर एग्जाम्पल दिया जाएगा, प्रैक्टिस करवाया जाएगा, तो उम्मीद है कि आप लोग कर ले जाओगे, सभी कर ले जाओगे पक्का? बहुत अच्छा, वेरी गुड। 40 मिनट का लाइव सेशन होता है 9 बजे से 9:40 तक। और एक चीज और बता दूं मैं, बड़ी बड़ी बात, कि इन सभी क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, आज ये गायब हो जाएगा, अब बाद में नहीं मिलेगा। जो कैंडिडेट डेली आ रहे हैं, अगर किसी इमरजेंसी सिचुएशन में वो नहीं आ पाते हैं तो वो हमें नीचे दिए गए जो व्हाट्सएप नंबर चल रहा है उस पर अपनी ईमेल आईडी भेजेंगे, जो उनके यूट्यूब में लॉगिन है।